जय श्री राम दोस्तों एंड जय हिंद दोस्तों। दोस्तों पाकिस्तान और इंडिया का मैच को ख़त्म हुए हुए 2 दिन हो चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर हार का सदमा आज भी गूंज रहा है और पाकिस्तान उस हार से बाहर नहीं निकल पा रहा है। और पाकिस्तान के अंदर शेख राशिद, जो आप लोग जानते होंगे अपने स्पीच के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, अब उनका क्या कहना है? उनका कहना है ये,
और आज अफसोस का दिन है, हमने हारना ही था। ये हिजड़ों के साथ टीम खेलती वहां भी हारती, ये ख्वाजा सराओं के साथ क्रिकेट खेलते वहां भी हारते ये।
देख लिया, क्योंकि पाकिस्तान की टीम अब इस मोड़ पर आकर खड़ी हो गई है कि वो वाकई में ही किसी भी छोटी टीम से हार जाएंगे यार, क्योंकि अब कोई भी छोटी टीम वो छोटी टीम नहीं रही है। अगर नेपाल से भी खेलेंगे तो नेपाल भी इनको कड़ी टक्कर देगी, लेकिन पाकिस्तान के जो प्लेयर हैं वही रहेंगे, बाबर आजम, रिजवान। अगर नेपाल की टीम है तो सी टीम, पाकिस्तान की सी टीम या बी टीम नहीं खेलेगी, वो खेलेंगे वही प्योर सारे के सारे जो इनके प्लेयर खेलते हुए आ रहे हैं पिछले 8-10 सालों से, वही खेलेंगे, कोई चेंजेस नहीं आएगा उसके अंदर। और इसका रीज़न क्या है? क्योंकि इन्होंने अपने आप को बढ़ावा दिखाने के लिए, यानी कि अपने रन ज़्यादा दिखाने के लिए छोटे टीम से भी ये लोग खेले हैं। और अगर यही बात भारत पे आती है तो भारत छोटी टीमों के साथ अपने कोर प्लेयर को नहीं भेजता है, अपने बी प्लेयर जो बी टीम के प्लेयर होते हैं उनको भेजता है, उनको चांस देता है, उनको क्या कहते हैं चेक करता है कि हाँ भाई कौन सा प्लेयर कितनी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा है ही नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में ऐसा कुछ होता ही नहीं है और ऐसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। अब पाकिस्तान के जो शेख राशिद हैं वो क्या कह रहे हैं कि अगर ये हिजड़ों से के भी खेलेंगे ना भाई, देखें मैं किसी का भी मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ, जो उन्होंने बोला वही बोल रहा हूँ। अगर ये मैच हिजड़ों से भी खेलते तो उनसे भी हार जाते, अगर ये मैच उनसे भी खेलते तो भी हार जाते। और ये बात सत्य है, पाकिस्तान की क्रिकेट अब ख़त्म हो चुकी है। क्योंकि पाकिस्तान की क्रिकेट ख़त्म होने का पीछे का रीज़न देखिए बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन जो 2-4 रीज़न हैं वो भी शायद आपको पता होंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ 2-4 जो रीज़न है। सबसे पहला रीज़न है पाकिस्तान के अंदर जो डोमेस्टिक क्रिकेट होती थी, जैसे भारत के अंदर भी डोमेस्टिक क्रिकेट होती है, पाकिस्तान के अंदर भी होती है और दूसरे देशों में भी होती रही है, वो डोमेस्टिक क्रिकेट जो है वो ख़त्म हो चुकी है। ठीक है, वो डोमेस्टिक क्रिकेट जो ख़त्म हो गई है, जैसे रणजी ट्रॉफी हो गई और जो दिलीप ट्रॉफी हो गई और भी कई ये ट्रॉफी जो होती हैं जो अलग अलग स्टेट के बीच में होती है, उसमें प्लेयर उभर के आता है, वो उन्होंने बिल्कुल ख़त्म कर दिया, कोलैप्स कर दिया। ना तो अब इनके पास वो अच्छे क्वालिटी बॉलर्स आ रहे हैं और ना ही अच्छे बैट्समैन आ रहे हैं। ठीक है, वो ख़त्म कर दिया। दूसरी जो रीज़न है, एक तो पाकिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी नहीं है, दूसरा पाकिस्तान की जो पीसीबी बोर्ड है यानी कि क्रिकेट बोर्ड है उसमें भी स्टेबिलिटी नहीं है, तीसरा पाकिस्तान का जो चेयरमैन बदलता रहता है, एक तो वो है ही रीज़न। तीसरा रीज़न क्या है, पाकिस्तान के क्रिकेट के अंदर पॉलिटिक्स कुछ ज़्यादा ही हो गई है।
चौथा रीज़न क्या है कि पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिक्स के साथ साथ अब ये बातें पहले से ही शुरू हो चुकी हैं कि अगर किसी का, जैसे कि मोइन खान का लड़का है वो आजम खान, उसको ले लिया, परफॉर्मेंस हो या ना हो कोई बात नहीं भैया ले लिया, है नहीं। और ऐसे कई प्लेयर देखे हैं जो जैसे इमाम का है वो इमाम उल हक वो आ गया था, उसकी कोई ख़ास परफॉर्मेंस नहीं थी, उसको भी ले लिया था वर्ल्ड कप के अंदर। मतलब ऐसे बहुत सारे प्लेयर हैं कि तू चल, मतलब मेरा अगर कोई बेटा है तो वो उसी काम में जाएगा, भले वो उसकी परफॉर्मेंस हो या ना हो, लेकिन उसको जगह मिलेगी। आजम खान का नाम कहीं से कहीं तक किसी ने सुना नहीं था, खुद पाकिस्तानियों ने नहीं सुना था, तब भी उसको T20 world cup में लेकर आए। और T20 world cup में उसका जो काम था वो उसने आज तक किया ही नहीं है। ना तो उससे कीपरिंग करवाई गई क्योंकि वो कीपर है, ना तो उससे कीपरिंग करवाई गई, ना ही उसको उस लेवल पर बैटिंग दी गई। और बैटिंग दी तो उसने वो टाइम टाइम फिर गोल्डन डक, मतलब चला ही नहीं। ठीक है, चार रीज़न तो ये हो चुके हैं कि भैया पर्ची वाला जो रीज़न है उनका। और पांचवा रीज़न क्या है, पाकिस्तान की टीम के जो मेंटलिटी माइंडसेट होता है ना एक इंसान का, मतलब एक टीम का मोराल जो होता है, स्ट्रॉन्ग मोराल, वो बिल्कुल भी नहीं है पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की टीम के अंदर। छठा रीज़न क्या है, पाकिस्तान के टीम के जो प्लेयर हैं वो फिजिकल एक्टिविटी में बिल्कुल भी इन्वॉल्व नहीं रहते हैं, बिल्कुल भी वो जिम वगैरह या फिर एथलीट की जो कसरत वगैरह होती है वो भी नहीं करते हैं ज़्यादा। और सातवां रीज़न क्या है, सातवां रीज़न है इनकी प्रैक्टिस, प्रैक्टिस मैच भी ये नहीं खेलते हैं। तो ये कई सारे रीज़न ऐसे हैं जिसकी वजह से आज के टाइम में पाकिस्तान के क्रिकेट पूरी तरह से कोलैप्स हो गई है। और कोलैप्स होने के बाद अब जो निकल के आ रही है, मैंने अपनी पहले दो दिन पहले की वीडियो में ही आपको बता दिया था कि अब पाकिस्तान के ऊपर ये बात चल रही है कि पाकिस्तान की एक तो आईसीसी ने मेंबरशिप छीन ली है कि अब तुम मेंबर नहीं हो आईसीसी के, तुम्हें पैसे वैसे नहीं मिलेंगे, तुम्हें जो करना है अपने बलबूते, क्योंकि आईसीसी जो है वो हर किसी टीम को जो उसका मेंबर है उसको पैसे देती है। ठीक है, एक तो वो मेंबरशिप इनकी शायद छिन गई है। दूसरा, अब पाकिस्तान को 2026 का जो T20 world cup होगा उसमें क्वालिफाई मैच खेलने पड़ेंगे, और क्वालिफाई नहीं हुई तो पाकिस्तान बाहर मैच नहीं खेल पाएगी। तो ये बहुत ज़्यादा बड़े बड़े रीज़न निकल के आ रहे हैं जो पाकिस्तान की टीम को एकदम डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और पाकिस्तान की टीम में गुट बने हुए हैं, क्या भाई शाहीन अफरीदी का अलग गुट है, बाबर आजम का अलग ग्रुप है, यानी कि ग्रुप है, और ग्रुप ज़्यादा बन रहे हैं और उसकी वजह से प्लेयरों में आपस में फूट पड़ जाती है और अच्छी तरह से परफॉर्मेंस जिस लेवल पर देना चाहिए किसी भी प्लेयर को वो नहीं दे पाते हैं। और भैया जब इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है, हर किसी को पता है कि टेंशन का माहौल तो होता ही है।
चाहे वो घर के अंदर हो, स्टेडियम के अंदर हो, कहीं पर भी हो, अगर इंडिया पाकिस्तान का मैच है तो भाई हर एक भारतीय चाहेगा कि भारत ही जीते और हर एक पाकिस्तानी चाहेगा कि पाकिस्तान जीते। लेकिन हर बार जो बड़े इवेंट होते हैं, एक इवेंट को छोड़ के बाकी सारे इवेंट में 15 बार भारत ने शिकस्त दी है पाकिस्तान को, चाहे वो T20 world cup हो या फिर वर्ल्ड कप हो। ये वाला मैच तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि भाई पाकिस्तान जीत जाएगी, पाकिस्तान के हाथ में, लेकिन पाकिस्तान के मुंह में हाथ डाल के पाकिस्तान के ऐसे यूं करके बाहर निकाल लिया और मैच जीत गए। और पाकिस्तान के जो लोग हैं बेचारे रो रहे हैं, लिटरली रो रहे हैं भाई, फोड़ रहे हैं एक दूसरे का सर कि हमने पाकिस्तान की टीम को सपोर्ट ही क्यों किया, सपोर्ट नहीं करना चाहिए था, हमसे बहुत बड़ी गलती होगी, पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं। तो दोस्तों ये थी आज की न्यूज़। प्लीज़ वीडियो को यार लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर करो या ना करो यार लाइक ज़रूर कीजिए, और यार वीडियो को लाइक करने के बाद हमारे पेज को ज़रूर फॉलो करें। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।